अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी fish fry की रेसिपी। अगर आपकी फ़िश की कोटिंग निकल जाती है या फिर क्रिस्पी नहीं बनती है तो इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स बताने वाली हूँ जिससे कि आपकी फ़िश परफेक्ट बनकर तैयार होगी, ना ही उसकी कोटिंग निकलेगी और ना ही ये सॉफ्ट बनेगी। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। तो fish fry बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली है एक किलोग्राम फ़िश और देखिए यहाँ पर फ़िश को हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है। थोड़ा सा हमने तीन से चार टेबल स्पून विनेगर डाला, हाफ टी स्पून नमक डाला और पानी डाला, इसमें डिप कर कर रख दिया दस से पंद्रह मिनट के लिए। इससे ये होता है कि फ़िश में बिल्कुल भी स्मेल नहीं रहती है, ब्लड वगैरह जो होता है वो भी निकल जाता है, फ़िश एकदम वाइट हो जाती है, इस तरह से साफ़ हो जाती है। तो अब इसको मैरिनेट करेंगे। तो वन टेबल स्पून हमने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, एक पूरा हमने लेमन जूस लिया है और यहाँ पर हमने लिए छः हरी मिर्च जिसको हमने क्रश कर लिया। तो कूट कर डालेंगे, इस तरह से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अगर नहीं है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इसकी जगह नॉर्मल वाली भी हाफ टी स्पून ले लीजिएगा। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड करना है, वन टीस्पून भुना कुटा ज़ीरा ऐड कर देना है, two teaspoon chilli flakes add करेंगे और यहाँ पर हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून मेथी। तो यहाँ पर हमने सूखी मेथी ऐड कर दी है इसमें। और टू टीस्पून हमने यहाँ पर धनिया ऐड करा है, मोटा क्रश किया हुआ इस तरह से। और अब अजवाइन ऐड करेंगे हाफ टी स्पून, तो थोड़ा सा हाथों से रब कर कर डालेंगे। और अब यहाँ पर डालेंगे हम नमक। तो देखिए नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। यहाँ पर मैं वन टीस्पून ऐड कर रही हूँ एक किलो के लिए। चाट मसाला वन टीस्पून ऐड करेंगे क्योंकि चाट मसाले में भी नमक रहता है, तो आप देखकर डालिएगा। बाकी हमने जब इसको क्लीन करा, वॉश करा, तो उसमें भी नमक डालकर ही इसको साफ़ किया गया है। अब देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया मसालों के साथ। अब कवर कर देंगे और एक से दो घंटे के लिए रख दीजिएगा, या फिर आप इंस्टेंट बनाना चाहते हैं तो हाथ के हाथ भी बना सकते हैं, बट इससे फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने एक बोल ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच भरकर बेसन और अब ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच भरकर अरारोट पाउडर या फिर कॉर्नफ्लावर, जो भी आपके पास हो दोनों में से वो ले सकते हैं। बस थोड़ा सा हमने देखिए इसमें नमक ऐड कर दिया है क्योंकि अभी हमने बेसन और कॉर्नफ्लावर का ही इसमें नमक ऐड किया है ताकि फीका फीका ना लगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो बहुत पतला नहीं बनाना है हमें, एकदम थोड़ा सा थिक सा बनाना है इस तरह से। ये देखिए ये बनकर तैयार हो गया है और फिश को रखे हुए भी एक घंटा हो चुका था। तो जो बे, हमने बेसन का बैटर बनाया है वो ऐड कर देंगे इसमें। और बस जब आप फ्राई कर रहे हो ना, फ्राई करते टाइम ही उसी टाइम पे ये बैटर ऐड करें। इससे ये होगा कि हमारी जो फिश है ना एकदम क्रिस्पी बनेगी। अगर आप पहले से डाल देंगे तो क्रिस्पी नहीं बनेगी, सौगी सी हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर हमने कढ़ाई में ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल को हम गर्म कर लेंगे, बहुत ज़्यादा एकदम धुआंधार मत करिएगा। तो इस तरह से मीडियम हॉट ऑयल पर हमने यहाँ पर फ़िश इसमें ड्रॉप कर देनी है और जितने पीस आए आप उतने ऐड कर दीजिए और अच्छे से इनको पहले फ्राई कर लीजिए। तो चार से पाँच मिनट पहले हम दोनों साइड से अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
और बस इस तरह से देखिए जब एकदम थोड़ी सी कलर चेंज हो जाएगा ना, हल्की सी क्रिस्पी हो जाएंगी, तो बस अब इनको बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि हमें इनको डबल फ्राई करना है। डबल फ्राई करने से ना फ़िश एकदम क्रिस्पी बनती है, बिल्कुल भी सौगी नहीं होती, जो सॉफ्ट सी हो जाती है ना वैसी नहीं बनेगी। तो देखिए हाफ फ्राई कर लिया है हमें, हमने इसको, और बाकी का बैच भी हम इसी तरह फ्राई कर लेंगे। और आज की मेरी रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट्स कर कर ज़रूर बताइएगा। तो देखिए हमने पूरा बैच इसी तरह फ्राई कर लिया। अब ऑयल को फिर से गर्म करेंगे, एकदम तेज़ गर्म करना है ऑयल को, और तेज़ गर्म ऑयल में हमने ये फ़िश के पीसेस ऐड कर देने हैं। तो अब इसको डबल फ्राई करना है और ये देखिए खूब अच्छे से अब हम फ्राई कर लेंगे। इससे हमारी फ़िश ना एकदम क्रिस्पी हो जाएंगी। इस तरह से जब आप डबल फ्राई करोगे ना तो फ़िश ना डबल एकदम क्रिस्पी हो जाएंगी। तो बस हमारी fish fry हो चुकी हैं, इनको सर्व करेंगे प्याज के लच्छों के साथ, चटनी के साथ। और देखिए इस तरह से चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा नींबू डालेंगे और बस इस मज़ेदार ग्रीन चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे। ग्रीन चटनी की रेसिपी मैं आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ, तीन तरह की चटनियाँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप चेक कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से बनाइए, ऊपर से एकदम क्रिस्पी फिश है, अंदर से सॉफ्ट है, बिल्कुल भी कोटिंग नहीं निकली है, परफेक्ट fish fry होकर तैयार हुई है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और जब भी आप ट्राई करते हैं ना तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।